नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living चैनल पे और वीडियो की शुरुआत इन सुंदर सुंदर मैरीगोल्ड के फूलों के साथ। और ये हमारे नोस्ट्रीशियम्स भी कितने सुंदर चल रहे हैं। इसमें बड़े वाले गमले में एरोकेरिया लगा हुआ है, तो इस तरह से लगा दिया करें आप नोस्ट्रीशियम्स को तो किसी बड़े से प्लांट के नीचे। लेकिन दोस्तों टॉपिक आज हमारा दूसरा ही है कि हमने जो हमने अपनी Nursery तैयार की है उसको Transplant कैसे करें और कब करें। तो दोस्तों कच्ची जो Nursery आपकी तैयार हुई है, जो आपके plants तैयार हुए हैं, उनको तो बिल्कुल भी आप Transplant ना किया करें, क्योंकि उनकी रूट्स इतनी ज़्यादा कोमल और नाजुक होती हैं कि आप Transplant करेंगे तो कुछ देर तो आपको प्लांट ठीक लगेगा, लेकिन थोड़ी देर बाद ही वो मुरझा जाएगा और ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, इनको तो खैर मैं अभी छेड़ूंगी नहीं, छोटे हैं ये। और मैं अभी Transplant ही कर रही थी दोस्तों, बहुत जगह मैंने कर भी दिए थे, कल शाम को भी किए थे, लेकिन गिलहरी रानी ने सारे प्लांट वो कुतर दिए। तो वो भी मेरे साथ साथ काम करती रहती है <laughs> मैं जो करूंगी उसका वो बिगाड़ करेगी करेगी। तो शाम को ही मैं करके गई थी Transplant, और सुबह उठ के देखा तो मोस्टली प्लांट उसने बीच में से कुतर रखे थे। तो फिर मैं अभी सुबह सुबह यहाँ से निकाल निकाल के और लगा रही थी। तो हमारा जो काम है हमने वो करना है, उसका जो काम है वो कर ही रही है रेगुलर। तो दोस्तों देखो, इस तरह से जो थोड़ा सा आपको मैच्योर प्लांट लगे, आपने बिल्कुल ऐसे धीरे से घुमा घुमा के वो निकालना है। और बिल्कुल जैसे मैंने पकड़ा है बेस में से, कभी भी दोस्तों ऊपर से पकड़ के प्लांट को ना खींचा करें, उसकी रूट्स वहीं टूट जाती हैं। और इस तरह से नीचे जिससे जो रूट्स के थोड़ा सा ऊपर से पत्ते हैं, क्योंकि हमने इसको अब लगाना है नई जगह, तो उन पत्तों को नीचे वालों को आप हटा दिया करें, ताकि उनसे फंगस की भी प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि यहाँ तो ये नेचुरली उगे हुए थे तो इन्होंने अपने आप को सेट कर रखा था। लेकिन जब हम नई जगह पे लगाएंगे तो थोड़ा सा डिग करके लगाएंगे, और ये पत्ते अगर संपर्क में आ गए तो फंगस लगने का भी डर है कि हमारे प्लांट खराब ना हो जाए। तो इस तरह से जो भी रूट के साथ एक दो पत्ते हैं उनको हटा के तब आपने किसी भी टूल से, ये दोस्तों मैं पुराने जो अंदर ब्रश पुराने हो जाते हैं मैं उनको ही अपने गार्डनिंग में यूज़ करती हूँ। और Transplant करने के लिए Nursery दोस्तों मुझे बहुत अच्छे लगते हैं कोई नया प्लांट लगाने के लिए। फटाफट से एक होल किया और अच्छा गहराई में भी होल हो जाता है और उतना ही होता है जितना कि हमें ज़रूरत है। तो बस इस तरह से आपने बिल्कुल धीरे से उसकी रूट को देख के कितना गड्ढा करना है हमने, और उसको एकदम सीधे से रख के मट्टी से कवर कर देना है। मेरा तो दोस्तों यही तरीका है और प्लांट चल भी जाते हैं, लेकिन वही गिलहरी वाली बात, ये देखिए मैं सुबह ही अभी Transplant कर रही थी ये सारे, तो वहाँ इकट्ठे हो रहे थे दोस्तों वो, और बिल्कुल वो पॉपी के प्लांट है दोस्तों, और मैंने वहाँ लगाए भी नहीं थे। पिछले साल यहाँ पे मेरे कई पौधे लगे हुए थे, उन्हीं के बीच गिर गिर के यहाँ बहुत सारी Nursery तैयार हो गई थी। तो जैसा कि मेरी आदत ही है मल्टी वैरायटी लगाने की, ये स्टेम से जो हमने गुलाब तैयार किए थे तैयार हो गए थे ये, फिर मैंने इनको ज़मीन में लगा दिया।
और बस दोस्तों यही मैं कर रही थी और मैं दिखाती हूँ, मैंने गमलों में भी अभी अभी लगाए हैं ये प्लांट। ये पोपी के, ये ये उसका प्लूमेरिया का है दोस्तों। और इस तरह से मैंने हर गमले में एक एक प्लांट इसका लगा दिया है। और कल शाम को भी मैं लगा के गई थी दोस्तों, लेकिन गिलहरी ने मेरे कई प्लांट खराब कर दिए। तो बस Transplant करने का दोस्तों Nursery को यही तरीका है, चाहे आप गमले में Transplant से निकाल के Transplant करें या ज़मीन में से करें, थोड़ा सा उसको मैच्योर होने दे। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने अभी लगाया इसमें नया, और ये देखिए यहाँ से इसने कुतर दिया। और कुतरेगी भी बिल्कुल वो नई नई जो कोपलें आती होंगी ना, वो सारी कुतर के चली जाएगी। और थोड़े दिन बाद वो फिर रूट भी खराब हो जाएँगी, सारा प्लांट खराब हो जाएगा। ये जो हमने स्टेम्स तैयार की थी तो इन पे भी बर्ड्स आना शुरू हो गई हैं छोटी छोटी बन्नी। तो आइए दिखाती हूँ दोस्तों, मैं एक और चीज़ दिखाती हूँ कि कभी भी आप जैसे ये मैंने Nursery तैयार की हुई है आइस प्लांट की तो हमेशा मैं थोड़े से मैच्योर प्लांट होते हैं, वही निकाल के ले जाती हूँ यहाँ से। तो इस तरह से जरा से छोटे छोटे से आपके तैयार हो जाएँ तो आपने बिल्कुल भी Transplant नहीं करना है, क्योंकि ये चलेंगे नहीं और रूट्स पे हवा लग के वैसे भी खराब हो जाएँगे ये। तो थोड़ा सा उनको मैच्योर होने दिया करें ताकि Transplant करने के लायक हो, कुछ रूट्स डेवलप हो ताकि मिट्टी में कुछ तो दबाने के लायक हो। तो बस इस तरह से मैंने पोपी के Transplant किए थे अभी सुबह सुबह ही, और जो उसने ख़राब कर दिए वो मैंने निकाले भी, एक दो मैंने छोड़ दिए थे आपको दिखाने के लिए कि देखो मेरे साथ साथ कितना काम कर रही है वो भी। और बिल्कुल नहीं मानती, जैसे ही मैं गेंदे की नई पौध लगाऊँगी या किसी की भी लगाऊँगी ऊपर से सारा वो कुतर जाएगी। लेकिन चलो उनका गार्डन में आना भी दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर वो नहीं आएँगी तो फिर गार्डन की रौनक ही क्या, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत नुकसान करेंगी तो करती भी है तो कोई बात नहीं। तो ये जीव जंतु दोस्तों इन्हीं चीज़ों पे डिपेंड है, अगर हम इन्हें यहाँ से भगाएं तो मुझे नहीं अच्छा लगता। तो उनसे भी मनोरंजन ही होता है, गार्डन में बैठते हैं जब हम, खेलती हैं वो आके। तो बस दोस्तों आपने इसी तरह से अपनी Nursery को ट्रांस Transplant करना है। कई बार आप कच्ची जो Nursery है वो Transplant कर देते हो और फिर वो प्लांट्स चल नहीं पाते दोस्तों। और मैंने तो मैच्योर लगाए थे तब भी वो देखो खा गई सारे। तो बस यही तरीका है दोस्तों Nursery को Transplant करने का। और कब करने का, कब जब आपको थोड़ा सा प्लांट मैच्योर लगे या आपको लगे कि हाँ ये इतना लायक है कि हम इसे उखाड़ के कहीं और लगा सकें। जैसे कि मैंने छोटे वाले वहां पे अभी छोड़ ही दिए हैं, जो छोटे छोटे थे ना बिल्कुल, ताकि वो थोड़े से और मैच्योर हो जाएं और मैं उनको दूसरी जगह पे लगा दूं। तो बस वहाँ पिछले साल लगे हुए थे पोपी के ही प्लांट्स और वही बीज बिखर के नए नए प्लांट तैयार हो गए थे। फिर जब थोड़े बड़े हुए तब मुझे पता लगा ये पोपी के प्लांट्स हैं। और काफ़ी टाइम से दोस्तों मैं इनको Transplant कर रही हूँ, लेकिन वही गिलहरी वाली बात वो नहीं छोड़ती। अब ये हैंगिंग प्लांट्स में भी मैंने लगाए हैं थोड़े से, ये मैंने कहा थोड़ी वैरायटी सी हो जाएगी अलग अलग रंगों की, अच्छे लगेंगे, गुलदस्ता सा खिला हुआ।
तो बस दोस्तों ये सारे ठीक ही चल रहे हैं अभी तो। अब देखो थोड़ी थोड़ी धूप आनी शुरू हुई है गार्डन में, अब खिलेंगे ये। तो बस दोस्तों ये डायंथस का फूल दिखाते हुए thank you very much, take care of you and your plants.